समाज सेवी ANNA HAZARE एक बार फिर मोदी सरकार के खिलाफ अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल करने का ऐलान किया है। अन्ना का ऐलान ऐसे समय में हुआ है जब आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी, कांग्रेस सहित तमाम दल अपने अपने तरीके से तैयारी करने में जुटी है। जी हां, ANNA HAZARE ने 30 जनवरी से लोकपाल कानून लागू करने को लेकर अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी मोदी सरकार ने अभी तक लोकपाल कानून नहीं लागू किया है, जिसको लेकर ANNA HAZARE ने नाराजगी जाहिर की। बीते आठ साल में लोकपाल की मांग को लेकर ANNA HAZARE की यह तीसरी भूख हड़ताल होगी। इस बीच ANNA HAZARE ने कहा कि अगर देश में लोकपाल लागू होता तो राफेल जैसे घोटाले पर लगाम लग सकती थी, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण ऐसा नहीं हो पाया। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि राफेल घोटाले से जुड़ी उनके पास कई कागजात हैं और अध्ययन करने के बाद जल्द ANNA HAZARE प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उम्मीद की जा रही है कि अगले एक दो दिन में ANNA HAZARE प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। फिलहाल ANNA HAZARE ने कहा कि राफेल में बहुत बड़ा घोटाला है। कैसे राफेल खरीद समझौते से एक महीने बनी अनिल अंबानी की कंपनी को इसमें सहयोगी बना दिया गया। हालांकि इस बार 30 जनवरी को दिल्ली में नहीं बल्कि अपने गांव रालेगन सिद्धि में भूख हड़ताल करेंगे और वह सरकार द्वारा मांगे पूरी होने तक इसे जारी रखेंगे। Bureau report, news operation.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.